नमस्कार प्यारे किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। इस video में आप देखेंगे सेम का खेती किस प्रकार से किया जाता है, कौन सी वैरायटी का खेती आप करेंगे तो ज़्यादा उपज ले सकते हैं और इसका निराई गुराई और फर्टिगेशन कैसे किया जाता है, कैसे इसका बेड बनाया जाता है और कैसे इसको रोपाई किया जाता है, वो सब कुछ आप इस video में देखेंगे। चैनल पर pahli bar Aaye Hain To please channel ko subscribe Karen और video को like Karen. तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। जहां पर भी आप सेम के खेती करना चाहते हैं, जिस खेत में सेम का खेती करना चाहते हैं उस खेत में गोबर का जो खाद होता है, पुराना सड़ा हुआ गोबर का जो खाद होता है, कम से कम एक साल पुराना या छः महीने कम से कम पुराना होना चाहिए। ताज़ा खाद नहीं होना चाहिए गोबर। पुराना खाद लेकर के जिस खेत में आप इसका खेती करना चाहते हैं वहाँ पर उस खेत में डाल करके ज़मीन के हिसाब से दस परसेंट डाल दे और फिर ट्रैक्टर से रोटावेटर लगा करके इस प्रकार से जुताई करवा दे। फिर उसके बाद आप क्यारियाँ बना सकते हैं। उसमें क्यारियाँ मेट बना करके इसका खेती किया जाता है। तो उसमें बिल्कुल बारीकी से मिट्टी को मिला करके उसमें आप मेट बना सकते हैं छोटे-छोटे, और इस प्रकार से पानी जाने के लिए उसमें क्यारियाँ बना दे ताकि इस नाली विधि से उसमें पानी वहाँ तक पहुँच सके। तो इस प्रकार से बना करके आप तैयार कर ले। और जो सेम का जो बीज है वो लगाने के एक फीट पर बीज लगाए तो दो लाइनों में लगा सकते हैं, एक फीट के दूरी पर रख करके पौध से पौध के दूरी एक फीट रखे और लाइन से लाइन के दूरी जो है वो चार फीट आप रख करके खेती कर सकते हैं। सेम की खेती सितंबर और अक्टूबर में किया जाता है। जब ये जर्मिनेट हो जाए इस प्रकार से और इसका बेल बनने लगे, बेल जैसे कि तीन फीट से ऊपर आने लगे तो इस पर मचान बना सकते हैं आप। यहाँ पर मचान बना करके जितने दूर में आप खेती किए हुए हैं वहाँ पर मचान बना सकते हैं। अगर आप बेड पर करना चाहते हैं तो उस समय भी आपको रस्सी लगा करके ऊपर उठाना पड़ता है, तो इसको बेड लगा करके बना दे, या नहीं तो मचान विधि से करते हैं तो इस प्रकार से कर दे। जैसे देख सकते हैं इस प्रकार से सात फीट के ऊपर लंबाई ले आकर के ऊपर मचान बना दे और ऊपर रस्सी खींच दे, या बांस के सहारे, बम्बू के सहारे से ऊपर इसको जो बेल होता है ऊपर ले जा सकते हैं इस प्रकार से। और ऊपर जब चला जाएगा इस प्रकार से तो ये जैसे कि दिसंबर से इसमें फल आना स्टार्ट होता है, सब्जी सेम लगना स्टार्ट होता है। दिसंबर के नवंबर के लास्ट से इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होता है। दिसंबर आते आते तक इसमें जो है वो सिम लगना छोटे-छोटे स्टार्ट होता है। तो देख सकते हैं कि सिम सारे में लग चुका है। और नीचे इस प्रकार से पानी के लिए देख रहे हैं कि जो नाली बनाया हुआ है, और इस प्रकार से आप अपना पौधा लगा सकते हैं। और पानी इसमें ज़्यादा न भरने दे, अगर पानी भरता है तो इसमें पीला रोग का समस्या बनने लगता है, तो इसमें ज़्यादा पानी न रुकने दे। अगर पीला रोग की समस्या अगर होता है तो इसमें सफ़ेद मक्खी, एफिड, जैसिड, ये सब जो कीट होता है वो इसमें लगने लगता है। तो इसके नियंत्रण करने के लिए इमिडाक्लोप्रिड जो आता है उसको एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से इसको पानी में मिला करके आप इस पर छिड़काव कर सकते हैं। और छिड़काव करते समय इस चीज़ को ध्यान रखें कि जो फल होता है, सब्जी सेम लगा होता है, वो तुराई हो गया होना चाहिए, क्योंकि जिस समय लगा होता है उस समय अगर आप छिड़काव करते हैं तो सब्जी बाज़ार में अगर लेके जाते हैं या सब्जी जो खाते हैं तो हानिकारक हो सकता है। इसलिए उसका जो है तुराई पहले कर ले, उसके बाद इसमें जो होता है इमिडाक्लोप्रिड आप छिड़काव कर सकते हैं। तो इस प्रकार से छिड़काव करेंगे तो पीला रोग का जो समस्या होता है वो ख़त्म हो जाएगा। फिर ठंड के महीने में इसे पाले से बचाना बहुत ही ज़रूरी होता है सेम का पौध को। तो पाले से बचाने के लिए जो होता है इसमें सल्फर का आप दो परसेंट छिड़काव कर सकते हैं। तो सल्फर सल्फर का छिड़काव जैसे आप करेंगे दो परसेंट तो जो इसमें पाले का जो समस्या है वो ख़त्म हो जाता है। और उस समय सिंचाई कर दे तो इस प्रकार से आप करते हैं तो पाले की समस्या ख़त्म हो जाता है। फिर इसमें आता है माहू रोग, लाही जो पकड़ लेता है, भूरे रंग का होता है, तो उसको हटाने के लिए आप क्लोरपाइरीफॉस जो आता है उसको दो परसेंट मात्रा पानी में दे करके आप इस पर छिड़काव करें। अगर इस प्रकार से छिड़काव कर देते हैं तो इसका जो लाही होता है या माहू जो होता है, भूरे भूरे कलर का जो होता है, जो इसके ऊपर जो पकड़ा होता है पत्ते समय, वो ख़त्म होता है, नष्ट होता है। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं। अगर आप रासायनिक खेती नहीं करते हैं तो उस समय नीम का जो पत्ते होते हैं उसको एक हफ्ते पंद्रह दिन तक सड़ा करके उसके ऊपर जो होता है लाही के ऊपर इसको छिड़काव करेंगे इस पेस्ट को, तो ख़त्म हो जाता है। तो ये देख सकते हैं कि कितने सारे वैरायटी है। आप इंडिया में ज़्यादातर यही वैरायटी सब चलता है। देख रहे हैं कि एक नंबर पे ये है, दो नंबर पे ये और तीसरी नंबर पे ये है। तो ये जो सिम सब जो है वो इंडिया में ज़्यादा किया जाता है। एक आता है वाइट कलर का, जिसका आगे से और पीछे से जो होता है थोड़ा सा ब्लू कलर का होता है, बैंगनी कलर होता है, वो भी जो सेम है वो इंडिया में बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। एक नया वैरायटी आया है काले वाला, जो पतली से होता है और बिल्कुल काले होता है, वो भी ज़्यादा अब चलने लगा है मार्केट में, बल्कि कम वो दिखता है। और वाइट वाला जो सिम आता है जिसका आगे पीछे से हल्का हल्का बैंगनी होता है साइड साइड से, वो सिम जो है वो गांव जैसे कि जो होता है गांव वगैरह में वो ज़्यादा चलता है। और ये सिम से जो है ये पॉपुलर सिम है, इस ये हर जगह पर चलता है। तो इसको एक एक करके बारीक से हम देखते हैं। जैसे ये देख रहे हैं इसका वैरायटी कुछ अलग ही है, देख सकते हैं ये ज़्यादा उपज देने वाली है। ये वैरायटीज़ देख रहे हैं, इससे ज़्यादा आप उपज ले सकते हैं। और इसका भी खेती है वो आप सितंबर अक्टूबर में कर सकते हैं और ये दिसंबर से आना स्टार्ट होता है। जनवरी फरवरी मार्च तक ये तीन महीने तक ये इसे आप ले सकते हैं सेम, और बहुत ही अच्छा होता है। तो सेम की खेती जो आप करते हैं तो दिसंबर से लेकर के मार्च तक और अप्रैल तक इसका जो है सेम से आप जो है फल ले सकते हैं। और बहुत ही ज़्यादा ये फल देने वाली बेल वाली ये पौध होता है, इसका बेल बहुत ही अच्छे सब होता है और बहुत ही ज़्यादा दिन तक ये फल देती है, सब्जी देती है। तो सब्जी आप ले सकते हैं।
मार्च अप्रैल तक तो जो है इसका क्वांटिटी और क्वालिटी सही रहता है, उसके बाद जो है आप ज़्यादा दिन तक रख सकते हैं, लेकिन इसका क्वांटिटी और क्वालिटी में थोड़ा सा गिराव आ जाता है, अंतर हो जाता है। तो इसलिए अप्रैल तक इसका खेती जो है वो बहुत ही अच्छा तरीका से किया जाता है और अच्छा पैमाने पर इसे आप उपज ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आप सेम की खेती करेंगे तो अच्छा होगा और बहुत ही ज़्यादा उपज ले सकते हैं। देख रहे हैं। तो ये video आपको कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं। नेक्स्ट video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।